आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार, Doubtnut में आपका स्वागत है। आज का हमारा प्रश्न है, a circle with radius 2 units is touching both the axes and a circle with centre at six comma five. The distance between their centres is, हमारे पास यहाँ पे चार विकल्प हैं, A 8 units, B 5 units, C 7 units या फिर डी नन ऑफ these. तो इस क्वेश्चन में हमें एक सर्कल गिवन है जिसका radius 2 यूनिट्स है और वो हमें बता रखा है कि वो जो है दोनों एक्सिस को टच कर रही है, एक्स और वाई एक्सिस को टच कर रही है और एक सर्कल को टच कर रही है जिसका सेंटर है सिक्स कॉमा फाइव। ठीक है, तो इन दोनों सर्कल्स के जो सेंटर है उसके बीच का डिस्टेंस हमें यहाँ पे फाइंड करना है। तो सबसे पहले तो उसके लिए हमें पहले वाले सर्कल, पहला वाला जो सर्कल है उसके सेंटर का हमें कोऑर्डिनेट फाइंड करना पड़ेगा। तो इस चीज़ को थोड़ा बेटर तरीके से समझने के लिए हम इसको, इसको, इसका, इसकी फिगर ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये कुछ इस तरीके से दिखेगी। ठीक है, तो ये जो ब्लू वाला सर्कल है ये हमारा पहला वाला सर्कल है, इसका सेंटर मैं मान लेता हूँ सी वन। ये हमें अभी नहीं पता है इसका, लेकिन हमें radius हमें गिवन है। Radius इसका क्या है? Radius इसका 2 यूनिट्स। तो जो सेंटर है, और ये हमें ये भी गिवन है कि ये जो सर्कल है ये दोनों एक्सिस को टच कर रहा है, एक्स और वाई एक्सिस को टच कर रहा है, हमें दिखाई दे रहा है। तो ये जो डिस्टेंस है ये टू, टू यूनिट्स होगी क्योंकि radius है, और एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस एक, एक तरीके से टेंजेंट की तरह काम कर रहे हैं। तो जो radius है ये एग्जैक्टली परपेंडिकुलर है और ये 2 यूनिट्स है। तो इसका मतलब यहाँ पे अगर आप देखो तो इसका वाई कोऑर्डिनेट जो है वो टू, टू मान सकते हैं यहाँ से। और सिमिलरली यहाँ से अगर हम एक लाइन और ड्रॉ करें तो ये भी हमारी जो डिस्टेंस है ये 2 यूनिट्स है, radius है, और ये जो है टेंजेंट है, परपेंडिकुलर भी है ये। ठीक है, तो अगर हम यहाँ से देखें तो ये दोनों, ये दोनों जो लेंथ है हमारी, ये दोनों 2 है, ये भी हमारी 2 यूनिट्स है। तो इधर से हम इसको कोऑर्डिनेट्स को लिख सकते हैं टू कॉमा टू। और दूसरा सर्कल जो है इसका सेंटर हमें, अ, सी टू जो मैंने ग्रीन, ग्रीन कलर से ड्रॉ कर रखा है, इसका सेंटर सी टू हमें ऑलरेडी गिवन है जो कि सिक्स कॉमा फाइव है। तो हमें यहाँ पे अब क्या फाइंड करना है, दोनों सेंटर्स के बीच की डिस्टेंस को हमें फाइंड करना है। तो ये वाली जो डिस्टेंस है ये हमें फाइंड करनी है, सी वन सी टू हमें फाइंड करना है। तो इस, इसके लिए हम क्या करेंगे, हम, हम अप्लाई करेंगे डिस्टेंस फॉर्मूला। तो distance C one C two is equal to, हम यहाँ पे डिस्टेंस फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। डिस्टेंस फॉर्मूला के अकॉर्डिंग हम ये क्या करते हैं कि x के कोऑर्डिनेट्स का डिफरेंस जो कि टू माइनस सिक्स है होल स्क्वायर, स्क्वायरिंग कर रहे हैं तो ये जो नेगेटिव है ये आके स्क्वायर होने के बाद पॉजिटिव हो जाएगा, तो इसलिए कोई दिक्कत नहीं है। सिमिलरली y coordinates के डिफरेंस को हम स्क्वायर करेंगे टू माइनस फाइव का होल स्क्वायर, तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा टू माइनस सिक्स, ये हो जाएगा माइनस फोर, माइनस फोर और फोर इसको एक ही बात है, लिख सकते हैं, कैसे भी लिख सकते हैं क्योंकि स्क्वायर होने के बाद ये पॉजिटिव ही होगा चाहे भले ही नेगेटिव हो अंदर।
टू माइनस फाइव ये भी माइनस थ्री, इसको भी मैं थ्री स्क्वायर लिख सकता हूँ और ये रूट के अंदर है हमारा, ठीक है। तो ये हो जाएगा सिक्सटीन प्लस नाइन, तो ये आ जाएगा हमारे पास सिक्सटीन प्लस नाइन आ जाएगा root twenty five and which is equals to five. तो सी वन सी टू जो डिस्टेंस है ये आ जाएगा हमारा फाइव यूनिट्स। तो ये हमारा इसका उत्तर हो गया। और अगर हम इसको विकल्पों में देखेंगे तो हमारा ये दूसरा विकल्प है बी फाइव यूनिट्स। धन्यवाद।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।